नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 21 जून 2024 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। मिड डे मील वर्कर स्कूलों में किचन गार्डन करेंगे तैयार, शिक्षा निदेशालय ने जारी किए आदेश। शिक्षा निदेशालय ने आदेश जारी किए हैं कि हिमाचल प्रदेश के सभी स्कूलों में mid day meal worker kitchen garden तैयार करेंगे। प्रदेश में मिड डे मील योजना के तहत हर स्कूल में किचन गार्डन स्थापित किया जाएगा। देहरा उपचुनाव, डॉक्टर राजेश आज भरेंगे दो नामांकन, एक कांग्रेस दूसरा निर्दलीय तौर पर। देहरा विधानसभा सीट पर हो रहे उपचुनाव के लिए डॉक्टर राजेश शर्मा शुक्रवार दोपहर दो बजे देहरा में चुनाव नामांकन भरेंगे। डॉक्टर राजेश ने कहा कि वह दो नामांकन पत्र दाखिल करेंगे, एक कांग्रेस से और दूसरा निर्दलीय के तौर पर। लोकसभा चुनाव में हार के कारण जानने शिमला आएंगे पुनिया रजनी। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री, प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह समेत मंत्रियों, विधायकों और पार्टी पदाधिकारियों से हार के कारणों को लेकर रिपोर्ट ली जाएगी। हिमाचल जलापूर्ति योजनाओं के पानी से निर्माण पर रोक, उल्लंघन पर कटेगा कनेक्शन, निर्देश जारी। हिमाचल प्रदेश में सूखे की स्थिति के कारण जल शक्ति विभाग ने जलापूर्ति योजनाओं के पानी से निर्माण कार्य पर रोक लगा दी है। उल्लंघन करने वालों के पानी के कनेक्शन काटने के निर्देश जारी किए हैं। देहरा असेंबली सीट कांग्रेस प्रत्याशी कमलेश ठाकुर बोली, देहरा अब मेरा, डॉक्टर राजेश हैं भाई, दूर होंगे मनमुटाव। गुरुवार को चनौर के लक्ष्मी नारायण मंदिर में पूजा अर्चना करके कांग्रेस उम्मीदवार कमलेश ठाकुर ने चुनाव प्रचार का आगाज किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि कांग्रेस उम्मीदवार कमलेश ठाकुर डॉक्टर राजेश मेरे भाई हैं, उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना करती हूँ। उनका कोई मनमुटाव होगा तो उसे दूर कर लेंगे। यूजीसी नेट 2024 लीक, एचपीयू के छात्र ने की शिक्षा मंत्री और एनटीए अध्यक्ष के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग। एचपीयू शिमला के छात्र ने केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और एनटीए अध्यक्ष के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की शिकायत दी है। छात्र रूपांश राणा ने कहा कि नेट की परीक्षा रद्द होने से वह मानसिक तनाव में है। शिमला सेक्सुअली हरासमेंट केस, पुलिस में कमांडो रह चुका है छात्राओं से अश्लील हरकतें करने का आरोपी। नेरवा तहसील के एक स्कूल की 11 छात्राओं से अश्लील हरकतें करने का आरोपी पुलिस का कमांडो रह चुका है। उसने ड्यूटी के दौरान एक व्यक्ति की हत्या की थी। इसके बाद उसे उम्र कैद हुई। करीब डेढ़ साल पहले ही वह घर लौटा था। अब पुलिस उसे फिर जेल पहुंचाने की तैयारी में है। एचपी टैट टैट अभ्यर्थी बोर्ड की वैकल्पिक वेबसाइट से डाउनलोड करें एडमिट कार्ड, ये रहा लिंक।
हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड का सर्वर डाउन होने के चलते 22 व 23 जून को होने वाले टेट एग्जाम के लिए बोर्ड ने वैकल्पिक व्यवस्था की है। इस कारण अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए बोर्ड प्रबंधन ने वैकल्पिक link H P boss dot H P dot G O V dot in को तैयार किया है। यहाँ से अभ्यर्थी जो है अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जयराम ठाकुर नेता प्रतिपक्ष बोले, मुख्यमंत्री सुक्खू ने कांग्रेस नेता को आठ घंटे बंधक बनाए रखा। नालागढ़ में हुई जनसभा में भाजपा नेता कांग्रेस पर जमकर बरसे। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि बीते कल ही पूरे प्रदेश ने देखा, जिसमें कांग्रेस के नेता ने आरोप लगाए कि उन्हें आठ घंटे बंधक बनाकर मुख्यमंत्री ने अपनी बातें मनवाने की कोशिश की। रोहतांग समेत चोटियों पर गिरे फाये, शिमला में छाए बादल, इस दिन तक पहुंचेगा मानसून। गुरुवार को रोहतांग दर्रा सहित कुल्लू व लाहौल की चोटियों पर फाये गिरे। ऊना, सिरमौर, बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा और सोलन में धूप खिली रहने से कुछ जगह हालाँकि लू भी चली। 24 जून से फिर पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा। 26 जून के बाद हिमाचल में मानसून के पहुँचने का पूर्वानुमान है। यूजीसी नेट रद्द करने पर शिमला में भड़के विद्यार्थी, पुतले जला किया प्रदर्शन। तस्वीरें देख सकते हैं। गुरुवार को एचपीयू में विद्यार्थियों का गुस्सा फूटा। एसएफआई ने एचपीयू परिसर में विरोध रैली निकाली और समरहिल चौक पर एनटीए और शिक्षा मंत्रालय के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। वहीं एबीवीपी ने प्रतियोगी परीक्षाओं में गड़बड़ी की सीबीआई से जाँच की मांग की है। दलाई लामा न्यूज़ 22 जून को दिल्ली से अमेरिका जाएँगे धर्मगुरु दलाई लामा, स्वास्थ्य जाँच भी करवाएँगे। तिब्बतियों के सर्वोच्च धर्मगुरु दलाई लामा शुक्रवार को विदेश यात्रा के लिए रवाना होंगे। दलाई लामा अमेरिका की यात्रा पर जा रहे हैं। वह शुक्रवार सुबह सात बजे कांगड़ा एयरपोर्ट से दिल्ली के लिए रवाना होंगे। कई भागों में एक सप्ताह तक प्री मानसून की बारिश जारी रहने के आसार, न्यूनतम तापमान गिरा। हिमाचल प्रदेश में प्री मानसून की बारिश करीब एक सप्ताह तक जारी रहेगी। बुधवार को प्रदेश के कई जिलों में बादल झमाझम बरसे। गुरुवार शिमला सहित आसपास के भागों में धूप खिलने के साथ बादल छाए रहे। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार राज्य के कई भागों में 26 जून तक बारिश का दौर जारी रहेगा। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर बोले, उपचुनाव के लिए सरकार जिम्मेदार। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि यह उपचुनाव मुख्यमंत्री की तानाशाही की वजह से हो रहे हैं। प्रदेश में जो भी हालात बने हैं उसके जिम्मेदार मुख्यमंत्री स्वयं हैं। जिस तरीके का वह तरीके का व्यवहार उन्होंने विधायकों के साथ किया, उसी का नतीजा रहा कि के एल ठाकुर समेत अन्य विधायकों को इस्तीफा देना पड़ा। सरपट दौड़ने लगी एचआरटीसी, पिछले साल से 15 करोड़ रुपए ज़्यादा कमाई। लगातार घाटे में चल रही हिमाचल पथ परिवहन निगम के अच्छे दिन आने लगे हैं। आर्थिक तौर पर एचआरटीसी सरपट दौड़ने लगी है। पथ परिवहन निगम के इस वित्त वर्ष की शुरुआत बेहतर हुई है, जिससे उम्मीद है कि आने वाले समय में इसकी वित्तीय स्थिति बेहतर हो जाएगी।
पांवटा साहिब में प्रवासी महिला की संदिग्ध मौत। उपमंडल में उत्तर प्रदेश की रहने वाली तीस वर्षीय महिला की संदिग्ध अवस्था में मौत होने का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश के सहारनपुर का रहने वाला पंकज ठाकुर अपनी तीस वर्षीय पत्नी सरिता ठाकुर के साथ जामनी वाला सड़क के साथ किराए के कमरे में रहता था। पंकज ठाकुर एक निजी कंपनी में काम करता है। बुधवार रात को वह ड्यूटी पर गया और पत्नी सरिता ठाकुर कमरे में थी। जब सुबह पंकज कमरे में आया तो दरवाज़ा नहीं खोला। उसने मकान मालिक को बुलाकर दरवाजे की कुंडी को तोड़ा तो देखा कि महिला बिस्तरे पर बेसुध पड़ी हुई थी। सुजानपुर चालक को नींद की झपकी आने से खाई में गिरी कार, तीन घायल। तस्वीरें देख सकते हैं। दिल्ली से दमन लाहड़ जा रहा एक परिवार जा रही एक कार के खाई में गिरने से तीन लोग घायल हुए। जानकारी के अनुसार अपनी निजी कार से एक ही परिवार के तीन सदस्य, जिसमें वाहन चालक विकास राणा, उसके पिता रतन चंद राणा व माता संतोष कुमारी बैठे थे। हिमाचल जॉब्स, दसवीं पास के लिए नौकरी, सौ पदों पर होगी भर्ती। अगर आप दसवीं पास हैं और किसी बढ़िया नौकरी की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है, क्योंकि S I S India limited R T A Bilaspur पदों पर सिक्योरिटी गार्ड की भर्ती कर रही है। 25 और 26 को इंटरव्यू होगा। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।